हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम शुरू करते हैं आपका new chapter sequences and series. और इसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा what you mean by the sequence. तो sequence क्या होता है, तो sequence इसमें आप देखेंगे, सपोज मैं एक sequence लिखता हूँ यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव, तो आपको मालूम है ये एक पैटर्न है यहाँ पर, जो हर नेक्स्ट नंबर है ये आपका पहले नंबर में वन ऐड होकर के आ रहा है। तो इसका जो जनरल टर्म है ए एन वो होगा एन। सपोज आपको फोर्थ पोजीशन पे निकालना है, ए फोर की वैल्यू क्या है, तो एन की वैल्यू रख दीजिए, दैट इक्वल टू फोर, ये आपका फोर हो गया। तो इसी तरह एक sequence हो सकती है आपके, देखिए टू फोर एट सिक्स लेंगे यहाँ पर, एट टेन, और जब यहाँ पर हम इसका जनरल टर्म निकालेंगे तो N equal to twice of N, यानी यदि अभी मैं इसका फोर्थ टर्म निकालूं फोर्थ पोजीशन पर, तो ये होगा twice of four, that's equal to eight, तो ये आपका एट हो गया। और इसी तरह आप ले सकते हैं, देखिए वन यहाँ लेता हूँ को, तो ये होगा वन, फिर क्या होगा नेक्स्ट आपका फोर, फिर नाइन, फिर सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव, ये भी एक आपकी sequence हो सकती है। इसका हम लोग फोर्थ टर्म निकालेंगे, तो पहले आप जनरल टर्म देखिए क्या होगा, इसका होगा एन स्क्वायर। पहला टर्म देखिए वन स्क्वायर, दूसरा टर्म देखिएगा टू स्क्वायर, कितना हुआ आपका फोर, थर्ड टर्म देखिएगा थ्री स्क्वायर, फोर्थ टर्म देखिएगा फोर स्क्वायर। तो इस तरह से आप देखेंगे, जिसके लिए हम जब लिखेंगे ए एन, तो ए एन की वैल्यू होगी यहाँ पर एन का स्क्वायर। तो ये जनरल टर्म हुआ। चेक करते हैं फिफ्थ टर्म, ए फाइव बोले तो फाइव का square equal to twenty five, इसी ट्वेंटी फाइव। तो इस तरह आप जनरल टर्म निकाल सकते हैं। तो देखिए अभी हम नेक्स्ट टर्म, नेक्स्ट एक और sequence आपको दिखाते हैं। ये होगा आपका थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन। इसके लिए आप देखिए क्या होगा, फर्स्ट टर्म क्या है आपका थ्री, और जो सेकंड टर्म है वो क्या है आपका टू टाइम ऑफ थ्री, और जो थर्ड टर्म है वो क्या होगा आपका, ये होगा आपका थ्री टाइम ऑफ थ्री। इसका जनरल टर्म बता सकते हैं आप लोग क्या होगा, ए एन, ए एन की वैल्यू होगी थ्री टाइम ऑफ एन। चलिए इस फॉर्मूले से इसका फिफ्थ टर्म ट्राई करते हैं, तो three time of five that's equal to fifteen, this is here.
तो ये था अबाउट द sequence. अब series क्या है, series देखिएगा। सपोज करो मैं लिखता हूँ यहाँ पर एक sequence 1 4 3 16 25, ये यहीं से लिया मैंने, देखिए। तो ये आपकी sequence हुई। अब series क्या होगी? Now if is the given sequence, यदि ये आपकी कोई गिवन sequence है तो अब मैं series लिखता हूँ, then 1 plus 2, 1 plus 4 plus कितना था नेक्स्ट आपका 9 था, ये 9 16 प्लस 25, ये होगी series, is called series corresponding to the above sequence, यानी इस sequence की कोरस्पॉन्डिंग जो series होगी वो ये होगी। तो आप देख सकते हैं यदि यहाँ पर ये आपका first term, second term, third term, fourth term, देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका summation of a n, n equal to 1 से लगा करके, और यहाँ पे आपका जो भी नंबर होगा आपका सपोज करो के तक है तो एन इक्वल टू के तक, तो ये आपकी हो जाएगी sequence. अब यदि किसी series के लिए ये के की जो वैल्यू है ये फाइनाइट ना हो तो उसे हम इनफाइनाइट series कहते हैं। तो यानी जो series होंगी ये, ये दो टाइप की हो गई आपकी, एक होगी फाइनाइट और एक होगी इनफाइनाइट। आप देखेंगे जो फाइनाइट है ये होगी आपके जिसमें टोटल नंबर ऑफ टर्न जो हैं ये आपके फाइनाइट हों, और यदि total number of turn infinite हों तो उसको हम इनफाइनाइट series कहते हैं। तो ये था about the series and sequences. और अभी हम लोग एक स्पेशल टाइप की जो sequence है उसे देखेंगे। This is a Fibonacci sequence या फिबोनाची series. तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पर इस series के लिए आप लोग देखेंगे यहाँ पर जो ए वन है फर्स्ट टर्म ये हमेशा 1 होता है, ए टू की वैल्यू भी हमेशा 1 होती है, और ए थ्री, ए फोर, ए फाइव, ए सिक्स ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
और फार्मूला होता है ए एन इक्वल टू, ध्यान देंगे, A n minus one plus A n minus two, और यहाँ पर ध्यान रहेगा, स्पेशल ध्यान रखेंगे, एन ग्रेटर देन टू, एन की वैल्यू टू से कम नहीं होना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ए थ्री आएगा, इसके लिए क्या आएगा आपका, ये आएगा आपका ए वन प्लस, चलो थ्री रख के दिखाते हैं, एन इक्वल टू थ्री रखिएगा, तो ये three minus one A three minus two, यानी कि A two plus A one, और इसके लिए ये कांस्टेंट है, ए वन और ए टू की वैल्यू वन प्लस वन, तो ये आपकी टू आ गई। और इसी तरह आप जब ए फोर निकालेंगे, देखिए फिर से क्या होगा, A four minus one A four minus two, यानी कि A three plus A two. अब ए टू की वैल्यू कितनी है, वन, और ए थ्री की वैल्यू अभी अभी कितनी आई है आपकी, टू, तो ये हो जाएगा कितना आपका, two plus one that's equal to three. इसी तरह जब आप ए फाइव निकालेंगे वो क्या हो जाएगा आपका, ए थ्री, ये ए फोर था ना, तो A four plus A three वो बन जाएगा आपका three plus two equal to five. तो sequence क्या बनी, वन वन टू थ्री फाइव। तो ये जो ये आपकी sequence है, ये क्या है आपकी फिबोनाची sequence, और जब आप इसको ऐड कर देते हैं तो this is called Fibonacci series. तो स्टूडेंट ये बहुत ही स्पेशल series है, और इसमें आपको मैं बता दूं कि जो नेचर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस पर लाई करती हैं। जब किसी प्लांट के अंदर लीव आती हैं तो एक लीव यहाँ आती है, दूसरी लीव यहाँ आती है, तीसरी लीव यहाँ आती है, चौथी, उसमें एक sequence होती है। जो लीफ आती है उसमें एक sequence होती है। वो दूसरी लीफ जो होती है वो इससे एक कांस्टेंट नंबर, कांस्टेंट डिस्टेंस आगे नहीं आती, वो थोड़ी थोड़ी बढ़ के आती है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताऊँ, यहाँ पे देख सकते हैं, यदि मैं यहाँ पर कोई एक ट्रायंगल ले लेता हूँ तो इसमें जब अगले वाला आप लोग ट्रायंगल बनाएंगे तो उसके लिए मैं इसको साइड को बढ़ा देता हूँ। पहली दो साइड आपकी बराबर हैं, ए वन और ए टू, और उसके बाद फिर नेक्स्ट वाले को हम बढ़ा देते हैं। फिर ये वैल्यू कितनी हुई आपकी, सपोज करो वन की जगह आपका ये वन वन था तो ये आपका टू हो गया, तो टू के बाद अगले वाला कितना हो जाएगा आपका, ये थ्री हो गया, फिर फाइव हो गया। इस तरह आप देखेंगे ये जब आप इसकी वैल्यू बढ़ाते चले जाते हैं तो ये आपको एक स्पेशल पैटर्न मिलता है यहाँ पर। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं नेचर में जहाँ तो देखिए ये एक sequence सी बन गई है यहाँ पे। इसी से आपका जो ट्री है, इसी तरह जो आपके पेटल्स होते हैं किसी फ्लावर में, तो वे भी आपके एक कांस्टेंट पे नहीं होते, जो दो पेटल के बीच का डिस्टेंस कांस्टेंट नहीं होता, वो भी इसी तरह इंक्रीज होता जाता है और इसी तरह आपकी पेटलिंग होती है। तो ये नेचर है, ये कहीं ना कहीं एक स्पेशल टाइप की series को और sequence को फॉलो करके चल रही है, और उसी sequence को हम यहाँ पर फिबोनाची sequence कहते हैं, और ये उसकी कॉरस्पॉन्डिंग series. बाकी अभी हम एक्सरसाइज में देखेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। फर्स्ट आपका ये दिया है NCERT बुक में 9.1, और इसका पहला क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पे आपको जनरल टर्म दिया है, write the first five term of each of the following sequence in exercise 1 to 6 whose term are. तो ये जनरल टर्म है, एन टर्म बोले तो जनरल टर्म। तो क्वेश्चन नंबर 1 के लिए आपको ए एन दिया हुआ है n into n plus two, और फर्स्ट फाइव टर्म यानी a one, a two, a three, a four और ए फाइव की वैल्यू निकालनी है। चलिए हम निकाल लेते हैं। उन्होंने फर्स्ट फाइव टर्म पूछे हैं, तो ये होगा one into one plus two, फिर ये हो जाएगा कितना two into two plus two, इधर three into three plus two, क्या कर रहे हैं हम एन की जगह वन टू थ्री डालते जा रहे हैं, फिर four into four plus two, five into five plus two, value आती है देखिए one into three, two into four, three into five, four into six, five into seven, और आपका आंसर देखिए यहाँ मिल जाएगा आपको। ये है थ्री और ये टू फोर जा एट, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और ये फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं, और यहाँ पर दिया है आपको A N, question number two यहीं पे देखते हैं। चलिए यहाँ पे जगह कम हो जाएगी तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ, यहाँ लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू, और जनरल टर्म दिया है A N equal to N upon N plus one, तो A one, A two, A three, A four, A five calculate करेंगे। यहाँ पर हो जाएगा one upon one plus one, यहाँ two upon two plus one, N की जगह पे वन टू रखते जाएंगे हम लोग, यहाँ three upon three plus one, three upon three plus one, फिर four upon four plus one, five upon five plus one, और आपका आंसर बनता है one upon two, two upon three, three upon four, four upon five और फाइव अपॉन सिक्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत ही आसान क्वेश्चन है।
और यहाँ पर आपका ए एन दिया हुआ है equal to two raise to power n. तो a one, a two, a three, a four, a five देखिए यहाँ पर मिलेगा आपको two raise to power one, two raise to power two, two raise to power three, two raise to power four, two raise to power five. और सोल्व करने, करने पर आपका आंसर आता है two, four, eight, sixteen, thirty two. आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। और फोर्थ क्वेश्चन में यहाँ पर जनरल टर्म दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर, और a n is given by two n minus three upon six. A one की जगह हो जाएगा two into one minus three upon six, bracket में लिख देते हैं। यहाँ हो जाएगा twice of two minus three upon six, thrice of two, twice of, twice of three minus three upon six, a four, twice of four minus three upon six, और फिफ्थ वाला टर्म होगा twice of five minus three upon six. आइए सोल्व करते हैं, आपको आंसर मिलते हैं यहाँ पर। कितना होगा, ये होगा टू वन जा two minus three minus one upon six, two two जा four minus three one upon six, two three जा six minus three three upon six, जिसको आप सोल्व करके वन बाई टू भी लिख सकते हो। और यहाँ पर eight minus three five, five by six, इधर हो जाएगा आपका ten minus three seven by six. और अभी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिएगा। तो अभी आप देखें क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये है a n equal to minus one raise to power n minus one into five raise to power n plus one. तो a one, a two, a three, a four, a five हम कैलकुलेट करेंगे। तो पहला होगा minus one raise to power one minus one into five raise to power one plus one, minus one raise to power one two, two minus one, five raise to power two plus one, ये होगा minus one raise to power three minus one, five raise to power three plus one, minus one raise to power four minus one, five raise to power four plus one, minus one raise to power five minus one और five raise to power five plus one.
और सोल्व करने पे आएगा, देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो minus one raise to power zero even हो गया तो ये पॉजिटिव होगा, five raise to power two twenty five होता है। आगे देखिए टू माइनस वन वन हो गया, यहाँ पे ओड हो गया तो ये नेगेटिव टर्म आएगा और five raise to power three minus के वन ट्वेंटी फाइव। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फिर आपका इवन हो जाएगा तो ये पॉजिटिव आएगा five raise to power four. फिर देखेंगे यहाँ पर आएगा माइनस के five raise to power five और ये आएगा five raise to power six. आइए हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखेंगे और जैसे कि यहाँ पर दिया गया है general term a n equal to n into n square plus five by four. तो a one, a two, a three, a four, a five और ये टर्म होंगे आपके वन और ये one square one plus five by four, two, two square four plus five by four, three, three square nine plus five by four, four, four square sixteen plus five by four, five, n equal to five के लिए होगा फाइव, फाइव फाइव या twenty five plus five by four. चलिए सोल्व करते हैं और आंसर आता है आपका, देखिए five plus one six by four, इधर क्या होगा आपका टू, टू या फोर हो जाएगा, ये होगा आपका नाइन बाई टू। नेक्स्ट होगा आपका थ्री और यहाँ पर आपका नाइन प्लस फाइव तो three into fourteen by four और यहाँ पर आपका कैंसिल हो गया, आ सकता है ये थ्री बाई टू और इसे इसी तरह लिख सकते हैं टू और ये seven, twenty twenty one by two. Next हम देखते हैं यहाँ पर फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, sixteen plus five it is twenty one और नेक्स्ट में आप देखेंगे तो ये आपका थर्टी हो जाएगा, तो five into thirty divided by four ये फिफ्टीन हो जाएगा और ये टू और फिफ्टीन फाइव या सेवेंटी फाइव अपॉन टू। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए अभी करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन और जैसा कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए इंस्ट्रक्शन है कि find the indicated term in each of the following sequences in exercise seven to ten whose nth term is given. तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का देखते हैं। उसने दिया हुआ है भाई a n equal to four n minus three और हमें निकालना है a seventeen and a twenty four. तो चलिए ए सेवनटीन निकालते हैं पहले। ये होगा आपका फोर टाइम ऑफ एन की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, चल लिखते हैं, put n equal to seventeen, तो ए सेवनटीन मिल जाएगा हमें। यहाँ पर रख रहे हैं इन वन, जो आपको जनरल टर्म दिया गया है, तो ये होगा four into seventeen minus three, कितना हुआ आपका sixty eight minus three, that's equal to sixty five. Again put n equal to twenty four, तो यहाँ पर हो जाएगा ए ट्वेंटी फोर यानी twenty fourth term, four time of twenty four minus three, ये हुआ ninety six minus three equal to ninety three. तो ये वैल्यू हुई आपकी ए सेवनटीन और ए ट्वेंटी फोर की। अभी क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, और यहाँ पर आपको दिया है A n equal to n square upon two raise to power n, और हमें निकालना है ए सेवन। तो जो आपका जनरल टर्म का फॉर्मूला है, यहाँ पर हम पुट करेंगे एन इक्वल टू सेवन और आपको मिलेगा ए सेवन, तो सेवन का square upon two raise to power seven, तो ये फोर्टी नाइन हुआ। और ये two raise to power seven को मैं टू रेज टू पावर कितना हुआ यहाँ पे फाइव तक का हमें पता थर्टी टू होता है, sixty four one twenty eight हो जाएगा। तो ये आपका ए सेवन मिला आपको। अभी क्वेश्चन नंबर देखते हैं यहाँ पर नाइन्थ, और इसमें आपको दिया गया है ए एन, कुछ इस तरह से देखिए, a n equal to minus one raise to power n minus one और into n raise to power three. हमारे से पूछा है ए नाइन, तो यहाँ पर आपका क्या पुट करेंगे इसमें, put n equal to nine, तो ए नाइन की वैल्यू कितनी होगी, तो ए नाइन की वैल्यू होगी minus one raise to power nine minus one eight हो जाएगा, और ये nine raise to power three हो जाएगा। तो ये तो आपका minus one raise to power eight यानी इवन है, तो आप पावर तो आपके प्लस आ जाएगा, और ये नाइन नाइन जा eighty one into nine seven twenty nine, तो ये positive seven twenty nine answer होगा। आइए क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग टेंथ, और यहाँ पर दिया है a n equal to n into n minus two upon n plus three, तो ये आपका हो गया जनरल टर्म और हमारे से पूछा है A twenty, so put n equal to twenty in formula one, तो ये होगा ए ट्वेंटी इक्वल टू ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी माइनस टू यहाँ पर आप देख सकते हैं, और फिर ट्वेंटी प्लस थ्री, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी, इधर हो जाएगा आपका एटीन और डिवाइडेड बाय हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स, ये three sixty upon twenty three. तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन और अभी हम क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे। और स्टूडेंट जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है इंस्ट्रक्शन देखिए कि write the first five terms of each of the following exercise eleven to thirteen and obtain corresponding series. Okay, तो दिया है आपको क्वेश्चन इलेवन देखिए, यहाँ पर ए वन की वैल्यू थ्री डायरेक्ट दी है और for n n greater than one आपको फॉर्मूला दिया है A n equal to three three time n minus one plus two. तो हमें फर्स्ट फाइव टर्म निकालने हैं, तो ए टू के लिए ये फार्मूला एप्लीकेबल है, ध्यान रखेंगे for n greater than one के लिए फार्मूला है, और ए वन की वैल्यू आपको डायरेक्ट दी हुई है। तो ए टू की वैल्यू कितनी होगी, three time of A two minus one, तो टू माइनस वन कितना हो जाएगा ए वन प्लस टू, यानी कि आपको मिलेगा थ्री टाइम ऑफ, और ये कितना है ए वन की वैल्यू थ्री प्लस टू, और ये वैल्यू आई आपकी कितनी थ्री थ्री जा नाइन प्लस टू इलेवन। फिर जब ए थ्री निकालेंगे तो थ्री टाइम ऑफ कितना लिखेंगे थ्री माइनस वन यानी कि टू, तो ए टू प्लस टू, तो three time of eleven, A two की वैल्यू आपकी इलेवन आ चुकी है, प्लस टू, ये हो जाएगा thirty three plus two thirty five. आइए ए फोर निकालते हैं, three time of A three plus two similarly, और ये होएगा three time of thirty five plus two, और थर्टी फाइव थ्री जा ये one zero five plus two one zero seven, और फिर हम ए फाइव निकालेंगे तो ये होगा three time of A four plus two, और जो हो जाएगा three time of one zero seven plus two, और ये होगा three hundred twenty one plus two यानी थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। sequence क्या बनेगी, तो जो टर्म आए उनकी sequence बनती है आपकी A one, A two, A three, A four, इस तरह जो हम लिखेंगे उनको ए फाइव, ये आपकी sequence बनेगी। और फर्स्ट फाइव टर्म के लिए हमारे से पूछा है तो यहाँ पर आएगा ए वन की वैल्यू थ्री, फिर क्या होगा इलेवन, फिर नेक्स्ट आपका थर्टी फाइव, फिर वन जीरो सेवन और फिर थ्री ट्वेंटी थ्री। और जब आप series लिखेंगे तो ये हो जाएगा three plus eleven plus thirty five plus one zero seven plus three twenty three. तो इस तरह से आपकी series मिल जाएगी। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे।
और यहाँ पर आपको दिया गया है, देखिए A one equal to minus one, A one equal to minus one, और फिर ए एन की वैल्यू दी है A n minus one upon n for n greater than equal to two, यानी ग्रेटर देन वन। तो यहाँ पर आप देखेंगे ए टू की वैल्यू मिलेगी two minus one one, A one upon one, that is nothing but minus one upon one equal to minus one, और A n minus one upon n, तो यहाँ पर टू है ना, तो इसके लिए आपकी टू आ जाएगी, तो ये होगा माइनस वन अपॉन टू। आइए ए थ्री निकालते हैं, तो ये होगा आपका ए टू, क्योंकि थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, अपॉन थ्री। ए टू की वैल्यू कितनी आई, minus one upon two upon three, तो ये होगा माइनस के one upon six. A four calculate करते हैं, ये होगा ए थ्री अपॉन थ्री, यानी माइनस के वन बाई सिक्स अपॉन यहाँ पे क्या आएगा फोर के साथ फोर, तो ये हो जाएगा माइनस के वन बाई ट्वेंटी फोर। चलिए ए फाइव निकालते हैं, ये होगा आपका ए फोर अपॉन फाइव और वैल्यू होगी minus one by twenty four upon five, तो माइनस के one hundred one twenty, one hundred twenty. और इस तरह आप जब sequence लिखेंगे तो वो आएगी आपकी minus one minus one by two, फिर होगा आपका minus one by six minus के one by twenty four minus के वन बाई वन ट्वेंटी और एंड सोन। इस तरह से फर्स्ट फाइव टर्म बताने हमें सिर्फ। और जो series होगी उसमें लिखेंगे minus one plus minus one by two plus minus one by six plus minus one by twenty four plus minus के वन बाई वन ट्वेंटी, यानी जो भी आपको टर्म दिए हुए हैं उनका जो सबमिशन है वो आपकी क्या होगी, series होगी। और देखिए अभी क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। यहाँ पर दिया है आपको A one equal to A two equal to two का मतलब हुआ ए वन की वैल्यू भी टू ही है और ए टू भी आपको दे रखा है दैट इज टू। अब ए एन के लिए फार्मूला है A n minus one minus one और it is applicable for n greater than two. ये आपका जनरल टर्म हुआ। आइए तो हम ए थ्री से लेंगे क्योंकि ग्रेटर देन टू के लिए अप्लाई होता है, तो ए N minus one minus one है ना, n minus one minus one, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर कितना होगा, three minus one minus one, यानी ये हो गया आपका ए टू माइनस वन, यानी कि टू, ए टू की वैल्यू क्या होगी, two minus one, that's equal to कितना हुआ, वन। अब हम निकालेंगे क्या, ए फोर, और ये वैल्यू क्या होगी, ये होगी ए थ्री माइनस वन, तो कितना हो जाएगा ये, ये होगा one minus one that's equal to zero, because A three की वैल्यू वन आई थी। ए फाइव चेक करते हैं, ये होगा एन माइनस वन करेंगे तो फोर माइनस वन, और ये होगा zero minus one that's equal to minus one. चलिए sequence लिखते हैं, और sequence होगी आपके A one, A two, A three, A four, A five इस तरह से, और ये होगी two two one zero minus one, और जब आप series लिखेंगे तो होगा two plus two plus one plus zero plus minus one. इस तरह से आपकी sequence और series आपको दोनों मिल जाएंगी। और अभी क्वेश्चन नंबर ये क्या था आपका थर्टीन, और हम कर रहे हैं एक्सरसाइज कौन सी भाई, एक्सरसाइज है आपके ये नाइन पॉइंट वन, और अभी इसका last question that is fourteenth question, और ये फिबोनाची sequence के ऊपर दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर series दी गई है फिबोनाची sequence के लिए, दिया है one equal to A one equal to A two, और इसका मतलब हुआ ए वन की वैल्यू भी वन और ए टू की वैल्यू भी वन, और इसके आगे फिर फार्मूला दिया है A N equal to A N minus one plus A N minus two, and this is applicable for N greater than two. आइए, और हमारे से पूछा है to find A N plus one upon A N for N equal to one two three four और फाइव। तो इसके लिए हमें देखिए ध्यान से ए फाइव चाहिए और ए सिक्स, तो हमें सिक्स तक जाना है। तो स्टार्ट कहाँ से करेंगे, ए थ्री से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ए वन और ए टू आपको डायरेक्ट दिया हुआ है। और इसके लिए ए वन की वैल्यू वन है, ए टू की वैल्यू भी वन है, और ए थ्री की वैल्यू के लिए फार्मूला है A N minus one minus plus A N minus two. तो ये एन के लिए था, तो थ्री के लिए क्या करेंगे, थ्री माइनस वन और थ्री माइनस टू का मतलब क्या हुआ, A two plus A one. और सोल्व करेंगे तो आपका आएगा, दोनों की वैल्यू यहाँ वन वन है, one plus one that's equal to two.
अब आप ए फोर निकालेंगे, that will be equal to A three plus A two, तो ये ए थ्री की वैल्यू टू और ए टू की वैल्यू वन, तो ये वैल्यू हो गई आपकी थ्री। अगेन ए फाइव निकालेंगे तो A four plus A three, तो ये three plus two equal to होगा फाइव। नाउ ए सिक्स की वैल्यू होगी A five plus A four equal to कितना हो जाएगा, five plus three equal to eight. हमें ए सिक्स तक काम चल जाएगा, चाहे तो आप आगे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे जो सबसे पहला हमारे से पूछा है वो हमें निकालना है A N plus one over A N, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है और जो एन की वैल्यू है वो वन टू थ्री फोर फाइव तक जाना है। तो four n equal to one, four n equal to two, four n equal to three, four n equal to four, four n equal to five. तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो एन इक्वल टू वन के लिए हो जाएगा वन प्लस वन टू, यानी A two by A one, और यहाँ पर एन इक्वल टू टू के लिए ये हो जाएगा आपका A three upon A two. Calculate करना है, एन इक्वल टू थ्री रखेंगे तो थ्री प्लस वन फोर, तो ए फोर अपॉन और ये ए थ्री हो जाएगा। अगेन यहाँ पर आपका A five by A four हो जाएगा और लास्ट में आप कैलकुलेट करेंगे किसके लिए, एन इक्वल टू फाइव के लिए, और ये हो जाएगा आपका A six upon A five. आइए कैलकुलेट करते हैं। ए टू की वैल्यू क्या थी आपकी, देखिए that is one upon one, तो ये वन हो जाएगा। फिर A three by A two, A three की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखिए, ए थ्री की वैल्यू है टू, तो टू अपॉन ए टू की value one, that's equal to two. फिर A four by A three check करते हैं, ए फोर की वैल्यू थ्री, ए थ्री की वैल्यू टू, तो ये आपका थ्री बाई टू हो गया। A five upon A four के लिए ये फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा और अभी A six upon A five ये एट अपॉन फाइव हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये थी आपकी एक्सरसाइज 9.1 और ये क्वेश्चन आपका 14 था। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 12 लिखा हुआ है, ये पहला जो हमने रब नहीं किया था, इनफैक्ट this is question number 14। तो ये थी आपकी एक्सरसाइज जो कि बहुत ही आसान थी, होप आपने एंजॉय किया होगा।